12 नवंबर दीपावली की रात कर लीजिएगा। एक रुपये के सिक्के और एक लौंग का यह प्राचीन काल के समय का महा उपाय जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी। आपको मुक्ति माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से न केवल आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बल्कि आप तुरंत बन जाओगे। इस उपाय को करने के बाद करोड़पति दोस्तों आपको बता दें, 12 नवंबर को दिवाली का पावन पर्व पढ़ने जा रहा है। शास्त्रों में बताया जाता है, इस दिन खुद माता धरती पर वास करने आती है। इस दिन की गई पूजा साधना क्रिया से आपको पलट करके करोड़ों गुना लाभ मिलता है। इस दिन की गई साधना कभी भी खाली नहीं जाती है। वैसे तो दीपावली के दिन लोग जोरों शोरों से पटाखे जलाते हैं, दीप जलाते हैं, घर पर अच्छे अच्छे पकवान बनाते हैं और दूसरी तरफ दीपावली की रात विधि विधान से हर व्यक्ति अपने घर पर माता लक्ष्मी जी, भगवान गणेश जी की पूजा पाठ करता है। शास्त्रों में इसको बहुत ही शुभ बताया गया है। यहां तक कि वेद पुराणों में पाया गया है कि दीपावली के दिन माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आती है और इस दिन अगर आप अपने घर पर माता लक्ष्मी जी की आराधना करेंगे तो माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी। दोस्तों, मैं आपसे निवेदन करूंगा कि अगर आप माता लक्ष्मी के सच्चे भक्त हैं तो इस वीडियो पूरा लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि अगर आप दीपावली के दिन सिर्फ एक रुपए के सिक्के और एक लौंग का प्राचीन काल के समय का महा उपाय कर लेंगे, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको तंत्र शास्त्र के अनुसार बताने जा जा रहे हैं, तो साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी वह वरदान मिलेगा, जिसके बाद न केवल आपकी जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, गश्त और समस्याएं तुरंत के तुरंत खत्म हो जाएंगे, बल्कि माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलने के बाद आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में इतना धन आएगा जिसकी आपने कल्पना नहीं की होगी। दोस्तों, आप किसी भी ग्रंथ को उठाकर देख लें तो आपको यही पता चलेगा कि दीपावली के दिन माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा मुद्रा में होती है। इस दिन माता लक्ष्मी जी अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसती है और इस दिन अगर आप माता लक्ष्मी जी की सबसे प्रिय लौंग और सिक्के का उपाय करेंगे तो जरूर ही आपको माता लक्ष्मी जी का वरदान और आशीर्वाद मिलेगा। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, इस उपाय को करने के बाद इसका लाभ आपके पूरे जीवन काल मिलता रहेगा। यह एक ऐसा उपाय है जो दीपावली के दिन किया जाए तो कभी भी खाली नहीं जाता है। अब आप बार बार सोच रहे होंगे कि एक रुपये के सिक्के और एक लौंग का उपाय करके कैसे आपको माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिल सकता है। तो देखिए दोस्तों, जो एक रुपए का सिक्का होता है वह माता लक्ष्मी जी की पूजा में हमेशा इस्तेमाल किया जाता है। शास्त्रों में साफ साफ बताया गया है कि मुद्रा के पहले सिक्के से अगर माता लक्ष्मी जी की पूजा की शुरुआत की जाए तो पूजा तुरंत से हो जाती है। इसीलिए आपने देखा भी होगा, जब भी आपके घर पर माता लक्ष्मी जी की भी पूजा को रखा जाता होगा, उस पूजा को शुरू हमेशा एक रुपये के सिक्के से ही किया जाता होगा। शास्त्रों में बताया गया है कि सिक्कों में माता लक्ष्मी जी का वास होता है, इसीलिए मुद्रा का पहला सिक्का माता लक्ष्मी जी की पूजा में प्रयोग किया जाना अनिवार्य होता है।
दूसरी तरफ जो लौंग होती है उसमें माता लक्ष्मी जी की दिव्य शक्तियों का वास होता है और अगर आप माता लक्ष्मी जी की पूजा में लौंग का प्रयोग करेंगे तो उस पूजा का आपको पलट करके करोड़ों गुना लाभ मिलेगा। शास्त्रों में साफ साफ बताया गया है कि सही दिन पर सही मुहूर्त पर अगर लौंग का प्रयोग और लौंग का उपाय किया जाए तो वह उपाय और वह प्रयोग कभी भी खाली नहीं जाता है। उसका पलट के एक व्यक्ति को करोड़ों गुना लाभ जरूर मिलता है। और अगर आपने दीपावली के दिन सिर्फ एक रुपए के सिक्के और एक लौंग का उपाय कर लेंगे तो मान के चलिए न केवल आपकी पूजा तुरंत सिद्ध हो जाएगी, बल्कि साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वरदान और वह आशीर्वाद मिलेगा जिसके न केवल आपके बल्कि आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। आपका बेड़ा पार हो जाएगा। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी। इसी बात में माता लक्ष्मी के लिए सच्चे दिल से वीडियो लायक कर कमेंट में लिखें जय महालक्ष्मी। हमारा चैनल आपको गारंटी देता है कि इस उपाय को करने के बाद दीपावली के बाद आने वाले समय में आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता हासिल होगी। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में आपको सफल होने से कोई नहीं रोक पाएगा। आपके जीवन में धन का आगमन पहले के मुकाबले काफी तेज हो जाएगा। यह एक ऐसा उपाय है जो आपके जीवन में आपको आपके भाग्य का साथ दिला सकता है। इसलिए इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक बिना भगाए अंत तक देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी की कृपा सदैव प पर और आपके परिवार पर बनी रहे, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस लायक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर के तुरंत के तुरंत लिख दीजिए माता लक्ष्मी जी की जाय और कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राशि जरूर डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो दीपावली के दिन आप करके लाभ पा सकते हैं, वह हम आपके कमेंट का रिप्लाई में बता देंगे। परंतु आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। तो सबसे पहले जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं वह धन प्राप्ति का माहौल हो पाए, और यह उपाय अगर आपने सही मुहूर्त पर विधि विधान से कर लिया तो आपके जीवन इतना धन आएगा जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। यह प्राचीन काल के समय का महा उपाय है और इस उपाय को बस आपको सही मुहूर्त पर करना है। और इस उपाय को करने के बाद माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से न केवल आपके जीवन में धन की वर्षा हो, बल्कि आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में इतना धन आएगा जिसकी आपने कल्पना नहीं की होगी और मान के चलिए आने वाला समय आपका बहुत ही भाग्यशाली हो जाएगा। इस उपाय को करने के आपको दीपावली की रात नहाने धोने के बाद अपने पूजा घर पर बैठना है। अब माता लक्ष्मी जी की जो भी प्रतिमा है उसके सामने आपको एक घी का दीपक जलाना है। लाल कपड़े में एक रुपए का सिक्का रखना है। लाल कपड़े को इसको लपेट लेना है। अब जलते दीपक में एक लौंग को डाल देना है। इस लाल कपड़े को अपने हाथ में पकड़ी है और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार कीजिए।
ग्यारह नंबर माता लक्ष्मी जी को बहुत प्रिय है, बीज मंत्र है महालक्ष्मी नमाज। हम फिर रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, एयूएम महालक्ष्मी नरमा। इस बीज मंत्र का जाप करने के बाद जिस लाल कपड़े में अपने एक रुपए का सिक्का रखा है, इसको मौली धागे से बांध लीजिए और अपनी अलमारी में रख दीजिए। ध्यान रखिएगा, यह सिक्का अपनी अलमारी में अपनी तिजोरी में दक्षिण दिशा में रखिएगा और उस जगह रखिएगा जहां पर आप बहुत पैसा, रुपया, सोना, चांदी रखते हैं। ये उपाय कई करोड़पति लोग दीपावली की रात करते हैं और अगर आपने सिर्फ यह छोटा सा उपाय कर लिया तो यह एक सिक्का आपके लिए लक्ष्मी जी का आशीर्वाद बन जाएगा और चुंबक बन जाएगा जो आपके जीवन में धन खींचने का काम करेगा। उपाय को करने के बाद आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। यह प्राचीन काल के समय अंबाह उपाय है, तो इस ओ करना मत भूलिएगा। अगला उपाय जो है वह घर की बरकत का माहौल उपाय। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नति हो, तो बस एक काम कीजिएगा। दीपावली की रात नहाने धोने के बाद शाम को आपको तेरह घी का दीपक जलाना है और उसमें एक एक लौंग डाल देना है। इसके बाद आपको पूजा घर में एक रुपये का सिक्का रखना है और उसके बाद जब यह सारे यह जल जाए तब उन लोगों को ले आएगा। फिर उस सिक्के और लौंग को कहीं कोने में गाड़ दीजिएगा। यह उपाय अगर आपने दीपावली की रात को कर लिया तो यह उपाय करने के बाद आपके घर की बरकत भी होगी, आपके घर की उन्नति भी होगी। अगला उपाय है शुक्र ग्रह को मजबूत बनाने का माहौल उपाय। दोस्तों, अगर आप बहुत मेहनत करते हैं, बहुत परिश्रम करते हैं, परंतु आपको उसका फल नहीं मिलता है, आप अपने जीवन में चीज को लेकर के बहुत ज्यादा परेशान हो चुके हैं, तो इसकी मुख्य वजह क्या हो सकती है? इसकी मुख्य वजह यह है कि आपका शुक्र ग्रह बहुत कमजोर है। जिस व्यक्ति का भी शुक्र ग्रह कमजोर होता है उसे व्यक्ति के जीवन में कभी भी धन नहीं दिखता है और शुक्र ग्रह का नियंत्रण होता है माता लक्ष्मी जी के हाथों में। परंतु जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, यह उपाय सिर्फ दीपावली की रात आपको करना है और यकीन मानिए, इस उपाय को करने के बाद आपको इसका लाभ पूरे जीवन काल मिलता रहेगा और आपका शुक्र ग्रह भी मजबूत हो जाएगा। आपको यह करना है, दीपावली की रात एक लाल कपड़ा लेना है, उसमें एक मुट्ठी लौंग डालना है, उस पर एक रुपये का सिक्का रख देना है। अब आपको इस कपड़े की पोटली बनाकर के अपने पूजा घर पर रख देना है। दीपावली के ग्यारह दिन बाद इसी पोटली का दान घर के पास किसी भी भिक्षुक या गरीब व्यक्ति को कर देना है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये उपाय जैसे ही आप करेंगे, ग्यारह दिन बाद आपके ऊपर कोई भी दोष होगा जिसकी वजह से आपके जीवन धन टिक नहीं रहा था। यह पोटली अपने उस दोस्त को ले जाएगी और आपका शुक्र ग्रह सदैव आपका साथ देगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। यही एक ऐसा ताकतवर उपाय है जो दीपावली की रात किया जाए, कभी भी खाली नहीं जाता है।